तो हमारा तो साफ़ साफ़ कहना है कि इसमें प्रशासन भी की मिली भगत हो सकती है, ताकि और हम चाहते हैं सरकार से भी, सुक्खू सरकार से भी कि हमारे को निष्पक्ष जांच की जाए, सीबीआई से हम जांच चाहते हैं इस केस की अब।
जाए इसके माँ बाप बेचारे गाँव से आते हैं इनको पच्चीस दिन हो गए, तीस तीस दिन से ढूंढ रहे हैं और पुलिस चौकी के नियर सौ मीटर के बाद ये जो डेड बॉडी मिलती है, हम तो ये चाहते हैं कि ये पुलिस की भी नाकामी है।
और जहाँ तक ये हमारे गांव के भाई लोग आए हुए हैं, इनका भी साफ कहना है, और हमने तो शुरू से लेके इस केस में बोला कि फर्स्ट एंड लास्ट पे हमारा शक है, है ना। इंक्वायरी क्यों नहीं कर रहे हैं? पुलिस प्रशासन सो रहा है। हम अभी हम एसपी साहब से मिले, दस दस दिन का समय दिया उन्होंने कि दस दिन रुको, उसके बाद हम अब लाश दे दी हमारे को, दस दिन हुए नहीं अभी।
इसको तो यही बोल सकते हैं ये हत्या है, आत्महत्या होती तो कोई थाने में मरने तो कोई नहीं आएगा चौकी के पास। ये लड़का पढ़ा लिखा था, प्लस टू की हुई है इसने, और शहर में बच्चा पढ़ा लिखा हुआ है, सोलन में रहता था ये बच्चा।
और आज हम साइट पे गए, विजिट किया, हमने भी देखा, साफ साफ दिख रहा है कि ये साजिश के तहत लटकाया गया हुआ है।
ड्रोन शहरों में उड़ाए होंगे, चौकी के सामने कोई ड्रोन नहीं लगाया होगा। चौकी से 200 मीटर के दायरे पे डेड बॉडी मिलती है। अब ये बेचारे जो सारे गांव के लोग इकट्ठा हुए हैं, अब इसके पेरेंट्स आ रहे हैं जो ये देखा जी, ये हमारे को एएसआई साहब ने कॉल की कि आपका जो बच्चा है यहाँ पे डेड बॉडी मिल मिल गई है।
ऐसे किसने पहले इन्फॉर्म किया, क्या घटना?
तो हम मौके पे गए, ये छः फुट की दूरी पे लटकाया गया हुआ है बच्चा। हम सरकार से यही निवेदन करेंगे कि ये इस बच्चे का जो भी कोई दोषी होगा उस दोषी को कड़ी से कड़ी सज़ा दिलाई जाए।
नमस्कार, Tinge Bharat देख रहे हैं आप, मैं हूं रमेश सिंगटा। पुलिस चौकी सुमटी, वहां से लगभग 50 मीटर की दूरी पर अभिषेक की लाश मिली है। एक महीने से लगातार तलाश की जा रही थी, लेकिन पुलिस चौकी के बिल्कुल नज़दीक में एक पेड़ से लाश लटकी हुई है। हमारे परिजन यहाँ पे हैं और तमाम परिजन यहाँ पे चिंतित है। लगातार पुलिस ये आश्वासन दे रही थी कि एक सप्ताह का समय दो, दस दिन का समय दो, लेकिन आज कोई सुराग हाथ नहीं लगा। डेड बॉडी जरूर रिकवर हुई है। परिजनों को ये अंदेशा है कि मर्डर हुआ है। ये वो जंगल है, यही वो जंगल, इसके बिल्कुल बैक साइड में यहाँ पे आ, ये ये वो जगह है जहाँ पर डेड बॉडी मिली है, पेड़ से लटकी हुई। पुलिस चौकी से महज 50 मीटर की दूरी पर हमारे साथ परिजन भी है, इनसे बात करते हैं। आपको आपको क्या कहना है?
जी, सबसे पहले मैं Tinge Bharat का धन्यवाद करता हूँ, क्योंकि इन्होंने ही शुरू से लेके ये मुद्दा को प्रमुखता से उठाया है। और आज हम साइट पे गए, विजिट किया, हमने भी देखा, साफ साफ दिख रहा है कि ये साजिश के तहत लटकाया गया हुआ है। और जहाँ तक ये हमारे गांव के भाई लोग आए हुए हैं, इनका भी साफ कहना है, और हमने तो शुरू से लेके इस केस में बोला कि फर्स्ट एंड लास्ट पे हमारा शक है, है ना। इंक्वायरी क्यों नहीं कर रहे हैं? पुलिस प्रशासन सो रहा है। हम अभी हम एसपी साहब से मिले, दस दस दिन का समय दिया उन्होंने कि दस दिन रुको, उसके बाद हम अब लाश दे दी हमारे को, दस दिन हुए नहीं अभी।
तो हमारा तो साफ साफ कहना है कि इसमें प्रशासन भी की मिली भगत हो सकती है, ताकि और हम चाहते हैं सरकार से भी, सुक्खू सरकार से भी कि हमारे को निष्पक्ष जांच की जाए। सीबीआई से हम जांच चाहते हैं इस केस की। अब बाकी हमारे भाई लोगों से पूछ लो, हमारी तो यही मांग है कि सीबीआई जांच होनी
आप बताइए,
हमारी
चाहिए।
आप मौके पे थे, क्या आपने देखा, कैसे, किसने पहले इन्फॉर्म किया, क्या घटना?
हमने मौके पे देखा जी, ये हमारे को एएसआई साहब ने कॉल की कि आपका जो बच्चा है यहाँ पे डेड बॉडी मिल मिल गई है। तो हम मौके पे गए, ये छः फुट की दूरी पे लटकाया गया हुआ है बच्चा। हम सरकार से यही निवेदन करेंगे कि ये इस बच्चे का जो भी कोई दोषी होगा उस दोषी को कड़ी से कड़ी सज़ा दिलाई जाए। इसके माँ बाप बेचारे गाँव से आते हैं, इनको पच्चीस दिन हो गए, तीस तीस दिन से ढूंढ रहे और पुलिस चौकी के नियर सौ मीटर के बाद ये जो डेड बॉडी मिलती है, हम तो ये चाहते हैं कि ये पुलिस की भी नाकामी है। पुलिस की नाकामी इसलिए है कि 100 मीटर के दायरे पे अगर ऐसा काम होगा तो बाहर जो गांव ग्रामीण क्षेत्र के लोग हैं वो क्या देखेंगे, क्या करेंगे।
लेकिन पुलिस तो कह रही थी ड्रोन उड़ाए हो, कहाँ उड़ाए, क्या तलाश की?
वो ड्रोन, अब यही हम चाहते हैं जी, ड्रोन कहाँ उड़ाए इन्होंने? ड्रोन शहरों में उड़ाए होंगे, चौकी के सामने कोई ड्रोन नहीं लगाया होगा। चौकी से 200 मीटर के दायरे पे डेड बॉडी मिलती है। अब ये बेचारे जो सारे गांव के लोग इकट्ठा हुए हैं, अब इसके पेरेंट्स आ रहे हैं, जो ये बच्चा है, माँ बाप भाई इसका यहाँ पे है, भाई से आप पूछ सकते हैं क्या इनके ऊपर बीत रही होगी। अगर बच्चा स्कूल से एक घंटा भी लेट हो जाता है तो कैसा लगता है? ये तो जो इसके पेरेंट्स परसों से आए थे, हम एसपी साहब से भी मिले, एसपी साहब से हमारे को आश्वासन दिया था कि हम एक हफ्ते के अंदर जो है आपकी बच्चों को ढूंढ ढूंढ लेंगे। ढूंढ लिया हमारा बच्चे की जो डेड बॉडी यहाँ पे। अब हम आज देखो, हाँ जी, हम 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 इसको तो यही बोल सकते हैं ये हत्या है।
आपको क्या लग रहा है जो डेड बॉडी इस हालत में थी, आपको क्या लग रहा है कि ये हत्या है या आत्महत्या है?
आत्महत्या होती तो कोई थाने में मरने तो कोई नहीं आएगा चौकी के पास। ये लड़का पढ़ा लिखा था, प्लस टू की हुई है इसने, और शहर में बच्चा पढ़ा लिखा हुआ है, सोलन में रहता था ये बच्चा। तो हमारे हिसाब से तो यही दिखा, बाकी आप लोग हमारे से बेटर जानते हैं।
आपको क्या लगता है, आप आप भी मौके पे आए, क्या ये ये क्या लग रहा है?
सर जी पता मैं पानी का खोलता ना तो मैं इस जंगल जाता, मैंने देखा आज तक डेड बॉडी मैंने देखी, क्योंकि सिलाई थाने में एफ I R laws हो चुकी इस बंदे की। बाकी हमारे रिश्ते लगे मानल गाँव में जी, ठीक है जी। बाकी क्या करना जी, जब लटका जब किसने लटकाया ना मौके में मैं था नहीं, मेरे सामने लटकाते तो अब तो
हाँ जी, हाँ जी।
नहीं, आपको क्या लग रहा है, ये केवल आत्महत्या है कि हत्या है?
भाई जी मैंने देखा नहीं, क्योंकि अब जंगल में लटकेगा, उनको पकड़ो ना जो लटकाने वाले।
चलिए आ, आप बताइए, अब आप क्या चाह रहे हैं, आप लोग क्या चाह रहे हैं अब?
बस हमारी तो एक ही मांग है, सीबीआई जांच। पेरेंट्स का भी सीबीआई जांच की जाए।
सीबीआई जांच की जाए और इससे शिमला में
और हमारे को शक है, पहले से लेके शक है। हमने एसएचओ को भी बोला, आईएएस को भी बोला, जिनको इन्होंने केस सौंपा हुआ है कि फर्स्ट एंड लास्ट कॉल, जिसको लास्ट कॉल गई है उसके ऊपर हमारा शक है।
उसको पकड़ा जाए,
फर्स्ट है लड़की जिसने हमारे बच्चे को वहाँ से उठाकर यहाँ तक शिमला तक पहुँचाया,
पहुंचाया हुआ।
आप आपको किस पे शक?
दो पे हमारा शक है।
हमारा शक उसी लड़की के ऊपर जिसका लास्ट कॉल हुआ लड़के और लड़की के ऊपर उनके ऊपर शक हुआ हमारा। अब देखा तो नहीं हमने शक हमारा पूरा है।
हाँ जी, सुना भी नहीं है, अब देखा है।
जब लास्ट कॉल हुई तो वही बंदे हो सकते हैं उनकी जांच की जाए।
चलिए दूसरी डेड बॉडी यहाँ पे मिली है। इसके ठीक दूसरी दूसरी तरफ इसी जंगल में ठियोग के एक युवक का वो भी लापता हुआ था। एक महीने बाद जब उसका सुराग लगा तो एक लड़का हुआ है जिसकी डेड बॉडी मिली। इससे पहले यहाँ पे भी एक डेड बॉडी मिली थी। परिजनों के आरोप है कि वो हत्या है, लेकिन पर पुलिस उसको हत्या मानने को तैयार नहीं है। पुलिस का कहना है कि गिरकर मौत हुई है। दो युवक की शिमला में हाल फिलहाल में दो युवकों के पहले लापता होते हैं, उसके बाद इनकी डेड बॉडी मिलती है। परिजनों का लगातार ये आरोप है। ये जंगल है, हम आपको फिर दिखाना चाहते हैं कि ये वो जंगल है और इस जंगल से बिल्कुल ठीक नीचे इससे पहले ठियोग क्षेत्र का एक युवक, उसकी भी यहाँ पे डेड बॉडी मिली थी। परिजनों का ये आरोप है कि वो हत्या है, लेकिन पुलिस हत्या मानने को बिल्कुल तैयार नहीं है। तो असुरक्षित हो गया है शिमला पूरी तरह से। दो युवकों की यहाँ पे डेड बॉडी मिलती है, इसी क्षेत्र मिलती है। पुलिस चौकी के ठीक खाकी पर भी सवाल उठ रहे हैं, परिजन भी एक सवाल उठा रहे हैं कि खाकी की भूमिका सही नहीं रही है। ये आरोप हमारे नहीं है, परिजनों के आरोप है और परिजनों का बिल्कुल पुलिस पर किसी तरह का भरोसा नहीं है और सीबीआई जांच की ये मांग कर रहे हैं। अभी हम दिखा रहे हैं ये भाई है जिनकी मौत हुई उनका भाई है और किस हालत में अभी आप देख सकते हैं, इनकी पीड़ा आप समझ सकते हैं। इनका छोटा भाई एक साथ पढ़ते थे, सोलन में पढ़ते थे और अब इनके रो रो कर बहुत बुरे हाल है। ये इनकी चिंताएं और इनका दुख दर्द हम समझ सकते हैं। और पुलिस ने लगातार ही सांत्वना दी कि आपकी, आपका युवक, आपका बेटा मिल जाएगा, लेकिन जब किस हालत में मिला, आज इनके सामने लाश, एक भाई ने अपने भाई की लाश देखी तो इनकी, इनकी दुख और पीड़ा हम समझ सकते हैं। अब पुलिस पर ही निर्भर करता है, पुलिस के सामने बड़ी चुनौती है कि ये आत्महत्या करार देती है या हत्या। Tinge Bharat देख रहे हैं आप, नमस्कार।